हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका THE VISION UPPCS चैनल में। मेरा नाम है शिवम चहल। दोस्तों Q&A यानी क्वेश्चन आंसर, कुछ लोगों ने जो क्वेश्चन पूछे हैं उसके आंसर भी मैं दूंगा और दो तीन बातें हैं जिनके जिसके ऊपर हम लोग बात करेंगे आज। तो कोई लेक्चर सीरीज का पार्ट नहीं है ये वीडियो, मैंने जस्ट ऐसे ही जो क्वेश्चन लोगों ने पूछा है उनके आंसर देने के लिए वीडियो से आसानी से पहुंच सकते हैं, कमेंट में सारी बातें जो है कवर नहीं की जा सकती हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों कुछ टाइम पहले मैंने अपनी एक वीडियो बनाई थी जिसमें एग्ज़ाम डेट कब होगा इसके ऊपर बहुत सारे लोग जो है क्वेश्चन करते रहते थे बार बार, तो उसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी मैंने, तो उसका एक स्क्रीनशॉट लिया मैंने, उसमें मैंने बताया था कि अगर अगस्त में एग्जाम होगा तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि दिसंबर या जनवरी में इसका मेंस हो सकता है, लेकिन अगर कहीं अगस्त में एग्जाम नहीं हुआ और एग्जाम सितंबर में गया तो ये मेंस हंड्रेड परसेंट जनवरी या फरवरी में चला जाएगा। ठीक है, सेम कंडीशन हमारे सामने आ गई है, एग्जाम डेट आ गई है, अब पहले नहीं आई थी जब मैंने वो वीडियो बनाई थी, लेकिन अब तो एग्जाम डेट आ गई है। तो 24 सितंबर जो है एग्जाम डेट आई है, तो कत्ल की रात जो मानी जाएगी 23 <laughs> सितंबर को माना जाएगा, ठीक है, यानी कि अगले दिन एग्जाम होगा। तो अब तो एग्जाम डेट एकदम क्लियर हो गया है। तो अब ये भी क्लियर हो गया कि इस साल एग्जाम जो है मेंस तो इस साल नहीं होगा, क्योंकि जो इतने टाइम हो गया फॉर्म को निकले हुए लोग प्री भी नहीं करा पाए अभी तक, तो पूरा साल तो ऐसे ही निकल गया। ऊपर से पंद्रह 2015 का लोअर का एग्जाम और 2016 का मेंस का एग्जाम जो है उसका जो रिजल्ट दोनों के नहीं आए हैं अभी तक, और मोस्ट प्रोबेबली अगर उनका रिजल्ट आता है तो उनका इंटरव्यू होना शुरू हो जाएंगे, तो वो सारी चीज़ें फंस जाएंगी। और उसमें जो है बहुत सारे लोग जो हैं मे बी बहुत सारे लोगों का इंटरव्यू कॉल भी होगा, और ऊपर से 24 सितंबर है, यानी कि सितंबर तो पूरा चला गया, फिर कॉपी जो चेक होनी होंगी वो भी एक, एक, एक अक्टूबर से जो है शुरू होंगी। तो बहुत कम चांस है कि अक्टूबर में लास्ट तक रिजल्ट निकल आए। अगर एक महीने में रिजल्ट निकल आया तब भी नवंबर और दिसंबर, यानी कि दिसंबर में भी आयोग सोचता है तो सिर्फ दो महीने ही एग्जाम के लिए मिलेगा लोगों को, जिसमें फॉर्म भी भरवाना और भी सारी चीज़ें हैं। तो ये थोड़ा मुश्किल लग रहा है कि इस साल मेंस का एग्जाम होगा। तो यानी कि अगर सीधा सीधा माना जाए तो आराम से तीन या चार महीने हमें मेंस के लिए इसके लिए आसानी से मिलने वाले हैं। तो फर्स्ट तो ये था, मेरी एक बात थी जो कहनी थी, दू, दूसरे लोगों का था कि भाई मेंस होगा इस साल या नहीं, तो ये है कि भाई बहुत मतलब चांस है कि 90% नहीं होगा इस साल मेंस, वो नेक्स्ट ईयर ही खिसकेगा, क्योंकि एग्जाम इतना लेट हो रहा है और ऊपर से जो है मेंस भी आसान नहीं होता एकदम से ही करा देना। तो 24 सितंबर तो प्री है, लेकिन मेंस जो है इसका 18 में चला जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है डिफेंस स्टडी के सेकंड पेपर से रिलेटेड है। बहुत सारे क्वेश्चन लोग जो है करते फेसबुक पे और फेसबुक पेज पे साथ में वीडियो के नीचे भी कमेंट करते रहते हैं लगातार कि आप सेकंड पेपर जो है क्यों नहीं करा रहे, उसको करा दीजिए। दोस्तों देखिए सेकंड पेपर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पहली बार शायद डिफेंस पढ़ रहे हैं, मुझे जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि जो लोग जिनका था या ज़्यादातर लोगों ने नहीं देखा है, मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादातर लोगों ने नहीं देखा है, उसको मैं एज ए प्रूफ भी आपको दिखा सकता हूँ कि ये वीडियो मैंने डाली थी 27 मई को, ठीक है, 27 मई को डाली थी, जून पूरा निकल गया, अब जुलाई आ रहा है और अब तक इस वीडियो को सिर्फ 678 यानी 678 लोगों ने देखा है।
दुख ये नहीं बहुत कम लोगों ने देखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब जिनको पसंद है वो लोग देखें, जिनको नहीं पसंद है कोई किसी के साथ जबरदस्ती तो नहीं है। लेकिन ये मतलब इससे ये पता लगता है कि बाकी सारी वीडियो जैसे मैकियावेली को तीन हजार, तीन हजार से ज्यादा लोगों ने देखा है, ठीक है। तो अब रूसी विचारकों को इंपॉर्टेंट नहीं, ट्रॉट्स्की, लेनिन और जो है स्टालिन, ठीक है, ये तीन दिए हुए हैं। रशी, जब भी रशियन strategy को पूछा जाएगा या सोवियत सैन्य विचारों को पूछा जाएगा या सोवियत सैन्य विचारों, जैसे पिछले साल का जो क्वेश्चन है, ठीक है, पिछले साल आया था मेंस में, आखिरी क्वेश्चन था ये, सोवियत सैन्य विचारों के विकास में लेनिन के प्रभावों की विवेचना कीजिए, ये क्वेश्चन पिछले साल आया था। ये क्वेश्चन पहले कब आया? पहले मेरे ख्याल से अभी मुझे ठीक से याद नहीं है, जब मैंने रेडी किया था पिछले साल पेपर, अपना नोट्स रेडी कर रहा था मैं, तो 2003, 4 या 5 6 कुछ समथिंग इस टाइप उस, उस समय जो है लेनिन के बारे में पूछा गया है, लेनिन पे क्वेश्चन आया था पिछले साल। ये देखिए आप यहाँ लिखा हुआ है 15 नंबर में इस क्वेश्चन को पूछा गया है पिछले साल। इससे पहले अगर आपके पास क्वेश्चन बैंक होगा उठा के देखिए, लेनिन पर क्वेश्चन नहीं आया पिछले 7-8 साल से। लेनिन क्या रशियन विचारकों के ऊपर भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है पिछले सालों से, ठीक है। तो पिछले साल मुझे ऐसा लगा कि हो सकता है पूछ लिया जाए, तो रशियन विचार के ऊपर क्वेश्चन आया था। और आप अगर बुक से कहीं पढ़ सकते हैं, बहुत आसान है। नोट्स में कई बार बहुत से लोग, लोगों के मैंने नोट्स देखे थे, रेडी नहीं किया था रशियन को, और बहुत कम लोग, मैं बात जब एग्जाम देके निकला बहुत लोगों ने पूछा भी था मैंने कि आपने लिखा, तो उन्होंने मना किया कि नहीं हमने नहीं लिखा, कि हमने इसको रेडी नहीं किया था। तो इस वीडियो को देखने के बाद मुझे लगता है कि लोगों ने या तो पिछले साल का पेपर नहीं देखा कि भाई पिछले साल में क्या-क्या पूछा गया है, ठीक है, क्योंकि उस हिसाब से कोई आगे आता है अपनी तैयारी करता है, तो वहां पर ध्यान नहीं है। मोस्ट प्रोबेबली इस बार जो मैं ज्यादा तो नहीं कह सकता, लेकिन ट्रॉट्स्की या स्टालिन में से एक पर क्वेश्चन आएगा, मोस्ट प्रोबेबली स्टालिन पे क्वेश्चन आएगा इस साल, ठीक है। तो इस तरह के जो गैस क्वेश्चन होंगे वो मैं आने वाले टाइम में जो है अपने ग्रुप में कहीं भी जो है शेयर करता रहूंगा, उनके वीडियोस बनाऊंगा। और सेकंड पेपर की बात रही तो मैं यही जो बाकी लोग हैं, फर्स्ट पेपर ऑलरेडी मैंने सारा कुछ करा रखा है, उससे आपको क्वेश्चन जो जितने बनते हैं सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, उसमें बिल्कुल भी सोचने की जरूरत नहीं है। और भी क्वेश्चन होंगे तो मैं और भी मेंस के टाइम ऐड कर दूंगा। मेंस के लिए हमें पूरा, वैसे मैंने अभी बताया था कि 3 से 4 महीने मिलने वाले हैं। अब 3 से 4 महीने में मिलेंगे तो आप मेंस नहीं पढ़ेंगे, मतलब ऑप्शन नहीं पढ़ेंगे तो फिर क्या पढ़ेंगे, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा। और प्री में हाँ भाई होते हैं कुछ लोग, अलेक्जेंडर होते हैं कुछ लोग, नहीं रुकता है उनका प्री, लेकिन मैं आपको यही सलाह दूंगा कि प्री को हल्के में ना ले, क्योंकि अगर प्री नहीं निकलेगा ना तो पूरे 1 साल 2 साल हो सकता है 3 साल भी ऐसी लगता रहे, क्योंकि प्री सोच रहे हैं 17 का प्री होगा तो स्थिति ऐसी बन गई कि 18 में मेंस होगा तो उसको सोचिए उसका रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। तो यानी कि मतलब 3 साल जाता है, एक प्री नहीं निकला तो 3 साल निकल जाएगा उसके साथ में। तो बात यह है कि अभी जो टाइम आ रहा है आप प्री तैयार कर सकते हैं। मेरे से कोशिश हो रही है, मैंने इसलिए ऑप्शन पे जो है बनाना बंद कर दिया।
सोशल वर्क ऐसा नहीं है कि वो खत्म हो जाएगा, वो जल्दी खत्म होने वाला नहीं है, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो करवानी पड़ेंगे। उसको मुझे मुश्किल डेट आ गई इसलिए बंद करना पड़ा। डिफेंस में ऑलरेडी सारा करा चुका हूँ, जितना भी बनता है डिफेंस में क्वेश्चन सारा करा दिया मैंने, उसको बता भी दिया कि किस तरह से बनाना है सारा कुछ, तो वीडियोस जो पड़ी हुई हैं। सेकंड पेपर नहीं करा सकता, वजह उसकी वो ये है कि जो करंट में जो चीज़ें ऐड हुई हैं मैंने जो है उनको अभी तक नहीं तैयार किया है। जब मैंने तैयारी नहीं किया तो मैं फिर उसको बताऊंगा कैसे। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पुरानी हैं, उठा के पढ़ा देना है, कुछ नहीं है, लेकिन भाई इतना ऐसे नहीं होता, कोई सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाना ज़्यादा सही रहता है। तो उसके लिए मेंस में जब टाइम मिलेगा तो उसके बीच हम आसानी से उसको कर सकते हैं, तो ज़्यादा हड़बड़ी करने की ज़रूरत नहीं है। और जैसे मैंने दो तीन, मैं एग्जांपल दूं, रशियन विचारक पे मैंने वीडियो डाला, किसी ने नहीं देखा। मैं तो मानूंगा अगर 600-700 लोग देख रहे हैं बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मेरे में करीब मुझे नहीं पता कितने लोगों का ऑप्शन होगा डिफेंस, लेकिन जिस हिसाब से पिछले साल से करीब चार पाँच हज़ार लोगों का था, चार पाँच हज़ार उनका था जो लिखे थे, तो सोचिए जो लोग प्री देते होंगे उनमें से कितने लोग रखते होंगे डिफेंस, ठीक है। तो किसी ने नहीं देखा वो बात अलग है। तो रशियन विचारक पे मैंने वीडियो डाला, किसी ने नहीं देखा। उसके बाद मैंने डाला था कि जो सार्क सैटेलाइट को, यानी साउथ एशिया सैटेलाइट जिसको बोला गया है, सार्क जो साउथ एशिया सैटेलाइट है, जो इस पर क्वेश्चन बनना है ये एकदम निश्चित है, क्योंकि सार्क एज ए टॉपिक की तरह दिया हुआ है सेकंड पेपर में। उस वीडियो को मुश्किल से कितने 400 या 500 लोगों ने देखा होगा। उसके बाद वन वर्ल्ड वन रोड पे वीडियो मैंने डाला था, वो भी सेकंड पेपर रिलेटेड था और मैं उस पर लिख भी देता हूँ, तो मतलब वहाँ भी मतलब इतना नहीं दिखाई देता लोगों का कि भाई कोई चीज़ वीडियो बन रही है तो उसका मतलब देखा जाए, समझा जाए कि ये कहाँ फिट होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि आप पूरे सिलेबस को देखिए, उस हिसाब से जो वीडियो डालो उसको मैनेज कीजिए। मैं डिफेंस की और वीडियो जो है होती रहती है करंट से जुड़ी हुई, लगातार डालता रहता हूँ, लेकिन उस तरफ आप वो डिफेंस के सेकंड पेपर से ही रिलेटेड है, ठीक है। जितनी भी करंट से इस तरह के डिफेंस की डील्स या और की चीज़ें होती हैं, तो ऐसा नहीं डिफेंस पूरी तरह से बंद कर दिया है मैंने, लेकिन हाँ अगर सेकंड पेपर को पूरा सिस्टमेटिक ढंग से खत्म करूंगा तो वो भाई प्री के बाद ही हो पाएगा, उससे पहले ये नहीं हो पाएगा। दोस्तों फिर अगला क्वेश्चन आता है कि भाई क्या सिर्फ घटना चक्र पढ़ने से हो जाएगा प्री, ठीक है। तो दोस्तों ये घटना चक्र का ये है, थोड़ा इसका जो रोल रहता है वो थोड़ा सपोर्टिव रहता है। आप ऐसा नहीं सिर्फ आप घटना चक्र ही पढ़ेंगे तो आपका हो जाएगा, ठीक है। उसके साथ मैंने जो सारी जो बुक्स वगैरह हैं वो बता रखी है मैंने। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि सिर्फ मल्टीपल चॉइस जो घटना चक्र के हम सारे कर लेंगे उससे हो जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये थोड़ा जो है आपको सपोर्टिव रोल दे सकता है, एज ए प्रैक्टिस के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो बेसिक प्रिपरेशन आपको जो सारी बुक्स जो पढ़नी है, परीक्षा वाणी की सारी बुक्स मैंने जो आपको बता रखी हैं, तो वो आप उनको पढ़िए, उसके बाद आप देखिए कि भाई क्वेश्चन किस तरह से बनना है, ठीक है। एक तरह से जा ये अपने मतलब अपनी क्षमताओं को जानना है, ठीक है, तब आप घटना चक्र उठाइए। और घटना चक्र जो है एग्जाम से पहले सिर्फ दो रीडिंग लगाना है, दो रीडिंग्स ज़्यादा नहीं लगाएंगे, नहीं तो एग्जॉस्ट हो जाएंगे। उसके बाद आप पढ़ने का मन तो बिल्कुल नहीं करेगा लास्ट टाइम में। तो याद रखिए जब एग्जाम से 20 दिन पहले या 25 दिन पहले, जितना भी आपको जैसे लगा, लेकिन हाँ 20 दिन पहले एकदम एक्यूरेट है। 20 दिन पहले जो हमें अगर अपनी गलतियाँ पता लग जाती हैं तो हमने जो नोट्स बनाए होते हैं हम उनको फिर से एक बार पढ़ लेते हैं, तब वो क्वेश्चन हो सकता है मे बी हमारा आगे जाके गलत ना हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं तीन महीने अभी बचे हुए हैं, तीन समथिंग अस्सी दिन रह गए हैं, तो आप उस उसमें पहले ही घटना चक्र पढ़ना शुरू कर दें। पहले नहीं पढ़ना है, पहले बेसिक बुक्स पढ़ लीजिए, उसके बाद में जो 20-25 दिन जो बचेगा उसमें घटना चक्र और करंट वगैरह सब कुछ जो है ऐड कर लीजिए। दोस्तों फिर अगला इंपॉर्टेंट है कि आंकड़ों के बारे में पूछा जाता है, तो ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आपको डाटा जो है तैयार करना बहुत ज़रूरी होता है। बिकॉज मैं बताऊं तो आपका जनसंख्या से रिलेटेड पूछ लिया जाएगा, ठीक है, प्रोडक्शन से रिलेटेड पूछ लिया जाएगा, और और भी कुछ हो सकता है एक्सपोर्ट इंपोर्ट के ऊपर पूछ लिया जाए, ठीक है। इकोनॉमी में बहुत सारे ऐसे डाटा होते हैं जो पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखिए इकोनॉमी में बहुत साल बहुत सारा चेंज आया है इस साल, ठीक है, तो इस साल और पिछले साल में तो मोस्ट प्रोबेबली पूरा चांस है इकोनॉमी से अच्छे खासे क्वेश्चन होने वाले हैं और आंकड़े जो है उसमें पूछे जाएंगे। आंकड़ों में अगर देखा जाए तो डेट्स भी आती हैं, आपको डेट भी याद रखनी नहीं है कि किस डेट को क्या हुआ, तो ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। और ये सारी चीज़ें एक तरह से देखा जाए तो करंट से रिलेटेड ही होती हैं, ठीक है। जो चीज़ें करंट में होती हैं उन्हीं को जो है उन्हीं का डेटा जो है पूछा जाता है ज़्यादातर। तो करंट पर अगर आप खूब मेहनत करेंगे तो आपके डाटा जो होंगे वो आसानी से सही हो जाएंगे। और सही करना बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि अगर आप बेसिक क्वेश्चन गलत करते हैं तो इस तरह के डिफिकल्ट क्वेश्चन अगर आप सॉल्व करेंगे, सही करेंगे, तभी आप जो है एक कंफर्ट जोन जो 110 होता है, 150 में 110 जो होता है कंफर्ट जोन होता है, उसमें आप तभी पहुंच सकते हैं आसानी से। दोस्तों ये कोई क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मैंने सोचा इसके ऊपर वीडियो बनाऊं। देखिए दो तीन चीज़ें हैं जिस पर आपको बहुत सारा जो है ध्यान देना है कि आपका अगर कोई कोई क्वेश्चन मतलब कोई ऐसा टॉपिक है जो आपका वीक है, ठीक है, आपको नहीं आता समझ में, आप गूगल में जाके पढ़ते हैं, लेकिन आप वहाँ पढ़ते हैं, जैसे आप बुक्स में पढ़ते हैं तो सेम हो गया, आपको नहीं समझ में आता। लेकिन यूट्यूब का फ़ायदा ये है कि वहाँ पर जो भी आपको पढ़ाएगा बताएगा वहाँ पर, तो वहाँ पर वो लोग जो हैं वहाँ से आपको आसानी से समझ में आता है, ठीक है। तो एक तो ये एडवांटेज हो गया यूट्यूब का। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि आप डिपेंड हो जाएं सिर्फ यूट्यूब के ऊपर, ये बहुत गलत है, क्योंकि इससे फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। मेरी कुछ चीज़ें कमज़ोर है, मैं भी जाके यूट्यूब पे पढ़ता हूँ, मैं भी जाके गूगल करता हूँ, सब सारी चीज़ें करता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ यूट्यूब पर नहीं डिपेंड रहता। तो ये चीज़ गलत है। कुछ लोगों ने इसी को एकदम सारा जरिया जो है बना रखा है कि भाई यहीं से जो होगा वो मिल जाएगा, वही हम पढ़ लेंगे। कुछ लोग तो मतलब मैं क्या कहूँ, कुछ चैनल पे तो ऐसी स्थिति हो गई है कि कुछ लोग भगवान और भगवान के दूत भी कहलाते हैं कि मैं भगवान का दूत हूँ, तुम मुझसे पढ़ लो, और मैं पूरा खलीफा, पूरा एम्पायर चल रहा है वहाँ पे उनका, ठीक है। तो इस तरह की गलती कभी ना करें। खैर ये चीज़ कोई सीरियस कंडीशन होगा तो उसको ये सारी चीज़ समझाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो चीज़ में जो लोग इसमें फंस रहे हैं तो वो फंसने की ज़रूरत नहीं है। कोई चीज़ अगर आपको नहीं आती है, ठीक है, तब आप करें, समझ में आता है, लेकिन सारी चीज़ें वहीं से कवर हो जाएंगी, ये चीज़ें बहुत मुश्किल है। दूसरा ये बहुत लोगों ने जो है व्हाट्सअप के ग्रुप बना रखे हैं, फेसबुक पे, फेसबुक ग्रुप तो ठीक है, लेकिन व्हाट्सअप का ग्रुप एक नई दुनिया है, ठीक है। तो अब व्हाट्सअप का भी ग्रुप, मतलब अब वहाँ कौन जुड़ा है, कैसे जुड़ा है, कौन सी न्यूज़ कहाँ से ला रहा है, कैसे ला रहा है, कुछ मतलब ही नहीं है, सिस्टमेटिक होता नहीं है। तो ये सारी चीज़ एक तरह से अगर मान भी लें कि ये फ़ायदा देती हैं, तो फ़ायदा कैसे फ़ायदा देती है, मुझे तो ये नहीं समझ आ, एक सपोर्टिव रोल ही तो बना सकती हैं, ऐसा थोड़ी ना कि मेन चीज़ जो मेन होता है उसमें आ जाते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हम व्हाट्सएप पे डेली करंट आ जाते हैं, दस उसी से हमारे करंट रेडी हो जाते हैं। अब वो बंदा पता नहीं कहाँ से ला रहा है, कैसे ला रहा है, कुछ मतलब ऑथेंटिक तो इतना होता नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखें, खुद पर विश्वास करें, क्योंकि ये जो मूल मंत्र बहुत पहले से चला रहा है वो अभी भी है कि भाई खुद के मरे स्वर्ग दिखता है, ठीक है। कोई दूसरा मर जाएगा और हमें स्वर्ग दिख जाएगा ना, ऐसा कभी नहीं हो सकता, ठीक है। तो स्वर्ग देखना है तो उसके लिए मरना पड़ता है, और सक्सेस अगर होना है तो उसके लिए खुद मेहनत करनी पड़ती है, दूसरा नहीं करा देता कभी भी, कभी भी नहीं करा देता। मैं भी इवन अगर करंट्स की जितनी भी वीडियोस वगैरह डालता हूँ, अगर आपका उस महीने का करंट तैयार है या आपने किसी और बुक से तैयार किया है, कहीं से तैयार किया है, आप सपोर्टेड रोल के लिए पढ़ सकते हैं। सिर्फ डिपेंड नहीं हो सकते कि मैं वीडियो डालूं उसी से आपका करंट तैयार हो। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखें, जैसे जैसे एग्जाम पास में आए इन सारी चीज़ों को अवॉइड भी करें, ठीक है, अवॉइड भी करें कि ये सब मुझे नहीं करना है, मेरे पास जो है सफिशिएंट है, तो ये चीज़ है, तो इससे बढ़िया कोई बात नहीं है। अगर जो लोग सीरियस हैं उनके लिए मैं सोच रहा था ये बात उनके साथ शेयर करूं, जो लोग सीरियस हैं, नए हैं, फंस जाते हैं, और जो सीरियस नहीं है तो उनके लिए कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि जो सीरियस नहीं होता उसका कोई गोल नहीं होता, और जिसका कोई गोल ही नहीं होगा तो उसको फिर दिक्कत क्या है, वो तो टाइम पास करना है, कैसे भी हो जाएगा, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो ये इससे कहना था मुझे।